हे गाइस तो कैसे आप सब? आप सबका स्वागत है Atmix में। काफ़ी सारे लोग डॉग ब्रीड तो ले आते हैं, नया पप्पी ले आएंगे, लेकिन उन्हें खाने में क्या देना चाहिए उन्हें पता नहीं होता। कुछ उल्टा सीधा फीड कर देते हैं जिससे डॉग ब्रीड को प्रॉब्लम हो जाती है, कई बार डॉग ब्रीड की डेथ भी हो जाती है। तो ये काफ़ी सीरियस इशू है। इसलिए आज की वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ कि आप अपने न्यू Labrador puppy को ज़ीरो से लेके सिक्स मंथ तक आपको क्या करना चाहिए। सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि ज़ीरो से लेके सिक्स मंथ तक कब कब क्या क्या आप दे सकते हो और कब कब क्या क्या नहीं करना है। तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी अच्छी होने वाली है। ये होने वाली है Labrador के ऊपर। अगर आपको दूसरे डॉग ब्रीड के ऊपर भी चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर से बताएं। इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए ताकि मैं आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो लाता रहूँ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अब आप एक नया Labrador puppy लाने की सोच रहे हो तो आप सोच रहे होंगे कि मैं जल्दी से जल्दी एडॉप्ट कर लेता हूँ, आप काफ़ी एक्साइटेड होंगे, लेकिन रुक जाइए। अगर आप न्यू पप्पी लेने जा रहे हो तो वन मंथ के बाद ही आपको उसे एडॉप्ट करना है। फोर्टी फाइव डेज़ भी चलेंगे लेकिन वन मंथ के बाद ज़्यादा अच्छा होगा। लेकिन लेकिन इसके बाद ही कीजिए। क्यों? इसकी काफ़ी सारे वजह है। सबसे पहली इम्पोर्टेंट रीज़न जो आपको जानना ज़रूरी है वो है पप्पी को उसकी मदर का मिल्क मिलना काफ़ी ज़रूरी है। लेकिन काफ़ी सारे लोग बोलेंगे कि हम नहीं देंगे तो क्या ही हो जाएगा, लेकिन ये आपकी सबसे बड़ी गलतफहमी है। अगर आप अपने डॉग ब्रीड को उसकी मदर का मिल्क नहीं देते हो शुरुआत के दिनों में, तो आगे चल के उसको डिजीज़ काफ़ी आसानी से हो जाएंगे, वो वीक होगा, उसको काफ़ी सारे प्रोटीन्स, विटामिन, न्यूट्रिशन जो इनिशियली उसके मदर मिल्क से मिलते हैं वो मिल ही नहीं पाएंगे, इसलिए वो डेवलप भी नहीं हो पाएगा। काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि मेरा पप्पी डेवलप नहीं हुआ है, ये नहीं हो रहा है, पतला है, ज़्यादा ही वेट है। तो ये सब रीजंस हो सकते हैं कि अगर आप अपने डॉग ब्रीड को पहले मदर मिल्क नहीं देते हो, बीमार ज़्यादा पड़ रहा है, तो ये सब इसकी वजह हो सकती है। तो उसकी मदर का मिल्क उसे ज़रूर से मिलने दे। लेकिन कई बार कुछ ऐसे केसेस हो जाते हैं जिस केस में उसकी मम्मी से ज़्यादा जल्दी ही सेपरेट किया जाता है पप्पी को। तो अगर वैसा केस हो या फिर खो जाता है और आपको मिल जाता है पप्पी, तो हमेशा याद रहे आप उन्हें मिल्क रिप्लेसर दे सकते हैं। काफ़ी सारे अच्छे अच्छे कंपनीज़ के मिल्क रिप्लेसर्स आते हैं, वो दे सकते हो, लेकिन उनका टाइमिंग अलग होता है और देने का तरीका अलग होता है। तो वो आप ज़रूर से देख लीजिए कि किस तरह से फीड कर सकते हो। आप चाहे तो इस मामले में वेट की राय ले सकते हो। ये हुआ मंथ का, यानी फर्स्ट मंथ तक का आप कह सकते हो इसे, तब तक का शेड्यूल। अब उसके आगे आपको क्या करना है, तो उसके आगे आपको कोई भी हार्ड फूड नहीं देना है। यानी वन मंथ के बाद आप अपने डॉग ब्रीड को कोई भी हार्ड फूड तो प्रोवाइड मत कीजिए, ये सोच के कि अब दे सकता हूँ। जैसे कि कई लोग सोचते हैं कि घर का खाना देना स्टार्ट कर सकता हूँ, तो नहीं, वो नहीं दे सकते अभी। कई लोग ये भी सोचते हैं कि मिल्क दे सकते हैं, लेकिन मिल्क नहीं देना चाहिए आपको आपके पपी को। उससे उसको लूज़ मोशन हो सकता है, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हो सकती है, तो मिल्क भी नहीं देना है, ये याद रखें।
तो आप बोलोगे देना क्या है, तो आप अपने पप्पी को सेरेलैक दे सकते हो। ये आपको कोई भी मेडिकल शॉप पे, अमेज़ोन पे भी आपको प्रोवाइड हो जाएगा। आप ये स्टेज वन, स्टेज टू कोई भी हो वो दे सकते हो। इसमें से सेरेलैक आपको किस तरह से देना है, तो आपके डॉग ब्रीड को इस तरह से आपको खाना प्रोवाइड कराना है कि उसका जो टमी है वो फुल रहे। आप चाहे तो सुबह आठ बजे, दोपहर को और शाम को कर सकते हो, या फिर ज़्यादा भूख लग रही हो डॉग ब्रीड को तो थोड़े थोड़े पोर्शन में आप चार बार भी दे सकते हो। लेकिन ऐसा मत कीजिए कि बहुत ज़्यादा ही फीड कर दिया, या फिर ये मत कर देना कि बहुत कम फीड कर दिया। तो ये ज़रूर से आपको ध्यान रख लेना है। इसको देने में का काफ़ी इजी होता है। आपको थोड़ा सा पानी गर्म कर लेना है, उसमें थोड़ा सा सेरेलैक ऐड करना है और मिक्स कर देना है अच्छे से और आपके पप्पी को दे देना है। और इसके बाद आप अपने डॉग ब्रीड के लिए एक मिल्क रिप्लेसर आता है, उसकी मम्मी से बिछड़ जाने के बाद यानी ले आने के बाद उसको एक रिप्लेसर की ज़रूरत होती है। हिमालय कंपनी की आती है, वो भी आप ले सकते हो। इस मामले में एक बार अपने वेट यानी जो डॉग का वेट होगा उससे ज़रूर से पूछ लीजिए कि, कि मैं इसको देने की ज़रूरत है अभी दे दूँ, या फिर विटामिन्स की ज़रूरत पड़ रही हो, पप्पी को काफ़ी ज़्यादा वीक हो रहा तो लिक्विड फॉर्म में आता है, तो क्या ये भी दे सकता हूँ या देना चाहिए। ये पप्पी की हेल्थ पे डिपेंड होगा, इसलिए मैं वेट से पूछने को बोल रहा हूँ। ये काफ़ी सेफ भी रहेगा और आप भी इंश्योर रहोगे कि आपका पप्पी हेल्दी और अच्छा ही रहने वाला है। तो एक से लेकर ढाई महीने तक आपको उसको सेरेलैक देना है। अब बात करते हैं ढाई के बाद उसको क्या देना है। तो ढाई महीने से लेके फोर मंथ तक आपको उसे क्या देना है। तो इस एज में आप अपने डॉग ब्रीड के लिए जो पप्पी स्टार्टर फूड आता है, बहुत सारी कंपनीज आती है अलग-अलग जो पप्पी स्टार्टर फूड देते हैं, तो एक अच्छी कंपनी सिलेक्ट कीजिए जिसमें आपके डॉग ब्रीड को अच्छे से प्रॉपर विटामिन, न्यूट्रिशंस जो जो उसको नीडेड होता है पप्पी के एज में वो मिल सके। तो फूड ब्रांड आप अच्छे से सिलेक्ट कीजिएगा। साथ साथ आप इस एज में थोड़ा सा कर्ड यानी दही और थोड़ा थोड़ा छाछ भी देना उसे स्टार्ट कर सकते हो। ये जो लिक्विड फूड है आपके डॉग ब्रीड के लिए काफ़ी अच्छे रहेंगे, उनकी हेल्थ के लिए भी काफ़ी अच्छे रहेंगे। लेकिन ये याद रहे कि एक साथ रेगुलरली फीड ना करें, आप एक दिन का या दो दिन का गैप ले सकते हो। और एक साथ स्टार्टर फूड स्टार्ट मत कीजिए, डॉग ब्रीड खाना खाना छोड़ सकता है, क्योंकि अचानक उसकी आदत बदल जाएगी कि अभी तक सेरेलैक खा रहा था, अचानक बेबी स्टार्टर फूड चालू कर दिया, उसके बाद अचानक कभी-कभी आप कर्ड दे रहे हो तो कभी-कभी डॉग ब्रीड नहीं खाता है। तो स्लोली स्लोली जाइएगा, एक साथ जाने की ज़रूरत नहीं है। अब एज आती है फोर्थ से लेके सिक्स मंथ तक। तो इस एज तक आप अपने डॉग ब्रीड के लिए चालू कर सकते हो थोड़े थोड़े राइस देना, ये भी आपको धीरे धीरे चालू करना है, और थोड़ी थोड़ी रोटी देना, ये आप अपने डॉग ब्रीड को इस एज में देना स्टार्ट कर सकते हो। अगर आप ये सब अपने डॉग ब्रीड के लिए देते हो तो उसकी हेल्थ जो है काफ़ी अच्छी रहेगी, काफ़ी अच्छे से वो ग्रो होगा और उसके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा ये सब। तो ये था ज़ीरो से लेके सिक्स मंथ तक का diet plan आपके Labrador retriever के लिए। आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलता हूँ मैं आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thank you for watching.